पोस्ट टाइप्स और टेक्सोनमीज तो हमने देख ली, अब आते हैं पोस्ट की फील्ड्स पर, और ये डिफ़ॉल्ट पोस्ट टाइप्स और कस्टम पोस्ट टाइप्स दोनों पे अप्लाई होगा। अगर आप WordPress में पोस्ट, पेज या कस्टम पोस्ट टाइप ऐड करें या किसी मौजूदा को एडिट करें तो एडिटर इंटरफेस में आप उसकी फील्ड्स देख सकते हैं और उन्हें एडिट भी कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट WordPress पोस्ट में सिर्फ टाइटल, कंटेंट और एक्सेप्ट की फील्ड होती है। यहाँ पे आपको टाइटल और कंटेंट की फील्ड्स नज़र आ जाएंगी और एक्सेप्ट फील्ड के लिए आपको डॉक्यूमेंट में आके नीचे स्क्रॉल करके एक्सेप्ट की फील्ड को एक्सपैंड करना पड़ेगा। इसी तरह फीचर्ड इमेज भी एक कस्टम फील्ड ही होती है, लेकिन अगर आप अपनी साइट पे ऐसा कंटेंट मैनेज कर रहे हैं जिसके लिए सिर्फ टाइटल, कंटेंट, फीचर्ड इमेज और एक्सेप्ट काफ़ी नहीं है, आप कस्टम फील्ड्स का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले इस मेन्यू में आके ऑप्शंस पे क्लिक कीजिए, स्क्रॉल डाउन करके कस्टम फील्ड्स को इनेबल कीजिए और इनेबल एंड रीलोड पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ आपको एक कस्टम फील्ड्स का सेक्शन दिखाई देगा जहाँ आप किसी मौजूदा कस्टम फील्ड को एडिट भी कर सकते हैं और चाहें तो कोई नई कस्टम फील्ड ऐड भी कर सकते हैं। आपकी साइट पे इंस्टॉल हुए हुए प्लगइन्स की ऐड हुई फील्ड्स आपको इस लिस्ट में दिखाई देंगी। मेरा मशवरा है कि उन्हें कभी मत छेड़िएगा। उन्हें एडिट करने का तरीका अक्सर आपके उस प्लगइन के फीचर्स में शामिल होता है और कुछ ऐसी फील्ड्स भी आपके प्लगइन्स की तरफ से ऐड हो सकती हैं जिन्हें एडिट करने का कोई तरीका ना हो। वो उन प्लगइन्स की इंटरनल इस्तेमाल के लिए फील्ड्स होती हैं और उन्हें छेड़ने से उनकी फंक्शनैलिटी ख़राब हो सकती है। अगर मैं इस पोस्ट के बारे में कोई नई चीज़ ऐड करना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं एंटर न्यू पे क्लिक करूँगा, उस फील्ड का नाम रखूँगा जैसा कि कलर की वैल्यू सेलेक्ट करूँगा जैसा कि रेड और ऐड कस्टम फील्ड पे क्लिक करूँगा। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि कलर रेड के नाम से एक फील्ड ऐड हो चुकी है। चाहे तो आप इसे डिलीट करें, चाहे तो इसकी वैल्यू चेंज करके या नाम चेंज करके इसे अपडेट करें। ये WordPress की अपनी कस्टम फील्ड फंक्शनैलिटी है, लेकिन इसकी काफ़ी लिमिटेशंस हैं जिस वजह से इसे मैं डायरेक्टली अक्सर इस्तेमाल नहीं करता। इस सबसे बड़ी लिमिटेशन ये है कि यहाँ सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट टाइप की फील्ड ऐड की जा सकती है, जबकि हम अगले लेसन में कस्टम फील्ड्स ऐड करने का जो तरीका सीखेंगे उसमें हम बहुत सी मुख्तलिफ टाइप्स की फील्ड्स भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ कस्टम फील्ड्स को ग्रुप्स में ऑर्गेनाइज करना और मुख्तलिफ तरीके से बैक एंड में मैनेज करने के लिए उनका इंटरफेस बनाना मुमकिन नहीं, जबकि वो प्लगइन्स जो हम कस्टम फील्ड्स के लिए इस्तेमाल करेंगे इन तमाम चीज़ों को नहायत आसान बना देते हैं। आइए अब देखते हैं कि WordPress के कुछ प्लगइन्स कैसे कस्टम फील्ड्स का इस्तेमाल करते हैं। हम अगर प्लगइन्स में आके एक इवेंट्स प्लगइन इंस्टॉल करें जैसे कि द इवेंट्स कैलेंडर, और उसे एक्टिवेट करें तो आप देखेंगे कि यहाँ इवेंट्स के नाम से एक सेक्शन ऐड हो चुका है, उसमें इवेंट्स की कस्टम पोस्ट टाइप भी मौजूद है। उसके अलावा इवेंट कैटेगरीज की टेक्सोनमी मौजूद है। इसी तरह वेन्यूज़ और ऑर्गेनाइजर्स के भी कस्टम पोस्ट टाइप्स मौजूद हैं। अब हम अगर एक नया इवेंट ऐड करें तो आप देखेंगे कि यहाँ हमें टाइटल की फील्ड मिलेगी और उसके बाद पोस्ट कंटेंट की फील्ड भी मिलेगी, लेकिन ये कंटेंट की फील्ड WordPress का पुराना क्लासिक एडिटर इस्तेमाल कर रही है और इस प्लगइन के मकसद के लिए वही काफ़ी है। हमने जो पहले पोस्ट एडिटर देखा वो WordPress का नया गुटनबर्ग एडिटर है, जिसका पहले भी मैं जिक्र कर चुका हूँ। वो इसी कंटेंट की फील्ड के एडिटिंग एक्सपीरियंस को काफ़ी इन्हांस करता है। और जब भी कोई प्लगइन डेवलपर या WordPress यूज़र कोई कस्टम पोस्ट टाइप ऐड करता है तो उनके पास ऑप्शन होती है कि वो उसके कंटेंट के लिए क्लासिक एडिटर इस्तेमाल करें या नया वाला गुटनबर्ग एडिटर इस्तेमाल करें। टाइटल, कंटेंट और फीचर्ड इमेज की स्टैंडर्ड फील्ड्स के अलावा आप यहाँ देखेंगे कि द इवेंट्स कैलेंडर के नाम से एक पूरा कस्टम फील्ड्स का सेक्शन मौजूद है, जिसमें इस इवेंट के स्टार्ट और एंड टाइम की कस्टम फील्ड्स हैं, इवेंट के वेन्यू की कस्टम फील्ड्स हैं, के अलावा इवेंट के ऑर्गेनाइजर्स की कस्टम फील्ड्स हैं, इवेंट की website ऐड करने के लिए फील्ड है, इवेंट की कॉस्ट यानी टिकट प्राइस उसके लिए फील्ड्स मौजूद हैं। ये तमाम कस्टम फील्ड्स हैं जो इस प्लगइन के डेवलपर ने इस इवेंट्स इस इवेंट्स कस्टम पोस्ट टाइप में ऐड की हैं। तो ये था कस्टम फील्ड्स का ओवरव्यू। अब अगले लेसन में हम देखते हैं कि WordPress में हम आसानी से custom post types, custom taxonomies और कस्टम फील्ड्स कैसे ऐड कर सकते हैं।